Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में सबसे आसान तरीका से अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग बताऊंगी। अगर आप बिल्कुल सिलाई में नए हैं तो शुरू से अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग कैसे करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने ब्लाउज वाला साड़ी का जो है पीस वो लिया है। यहाँ पे हमने अस्सी सेंटीमीटर का अस्तर लिया है। तो सारे नाप मेजरमेंट अस्तर पे लेंगे और ये कपड़ा है ब्लाउज वाला और ये अस्तर है। तो फ्रेंड्स, अस्तर को हमें पहले अच्छे से धो लेना है, उसके बाद आयरन कर लेना है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से धो के आयरन कर लिया है। अब कटिंग कैसे करेंगे वो देखिए। तो सबसे पहले अस्तर को जिस नाप का बनाना है वो आपको नाप लेना है। अगर आपको इंची टेप से नाप करने में प्रॉब्लम होती है तो हमें इसी नाप से सेम टू सेम कटिंग करना है। तो हम कैसे कटिंग करेंगे वो देखिए। तो इससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इसी नाप का कटिंग। तो हमें इसको ऐसे डबल रखना है नाप को, जिस नाप का आप बनाते हैं थोड़ा सा और बढ़ा के रखेंगे। यहाँ इतना एक्स्ट्रा रखेंगे नीचे से फोल्ड के लिए। यहाँ से जाएगी आर्म होल और ये करेंगे फिटिंग और यहाँ से एक्स्ट्रा। अब गला गला भी हमें सेम टू सेम इसी साइज का बनाना है तो हम इतना ही गला भी लेंगे। ये यहाँ से शोल्डर, इसको हाफ इंच बढ़ाएंगे और इसको इस वाले निशान से मिलाएंगे। इसमें एक इंच का ऐसे गोलाई देंगे। गला का शेप हम थोड़ा और अच्छे से दे देते हैं। ये अब कर लेते हैं इसकी कटिंग। यहाँ से आर्म होल, ये गला आप कम ज़्यादा इससे कर सकते हैं। ये हो गया पीछे वाला पल्ला। अब आगे के पल्ला को कटिंग करेंगे। तो हमें आगे वाले को बैठाना है हाफ इंच एक्स्ट्रा, तो ऐसे बैठा लेते हैं।
साइड से भी हाफ इंच एक्स्ट्रा। ये अब इसमें गला देखना है तो गला कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो गला हमें सेम टू सेम इतना ही बड़ा लेना है। तो मैं इसी का फिर मार्क लगाऊंगी गला पे, यहाँ से इसको हटा के थोड़ा सा और अच्छे से शेप दे देते हैं। ये तो एक साइड का ये हो गया पल्ला। अब दूसरे साइड का इसी को रखते हुए कटिंग कर लेंगे। दूसरा पल्ला ये देखिए, बहुत आसान तरीका बता रही हूँ नए लोगों के लिए जिनको बिल्कुल भी कटिंग समझ में नहीं आती है, मैं उनके लिए बता रही हूँ, वो आसानी से कर सकते हैं बिना इंची टेप से समझे हुए। आगे पीछे का कटिंग हो गया। अब निकालेंगे बाजू। तो इसी से हमें बाजू निकालना है, तो हम इसको ऐसे डबल कर लेते हैं। हमें बाजू छोटा ही बनाना है, तो यही वाला बाजू का नाप लेंगे, इतना ही बड़ा बाजू बनाना है। इसको ऐसे रख लेंगे, यहाँ से लगेगी फिटिंग, यहाँ से मार्जिन और ये, और यहाँ से ऐसे सेफ। तो पहले नीचे वाला, उसके बाद यहाँ से हम ऐसे बाजू की कटिंग कर लिए। अब क्या करते हैं, इसी को रखते हुए मैन वाला फैब्रिक की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले इसमें निकालेंगे पीछे वाला पल्ला। तो देखिए कैसे निकालते हैं, इसको हमें ऐसे डबल रखना है। वर्क जो कढ़ाई है इसको बीचों बीच गला के ऐसे ये। उसके बाद अब हमें ये जो अस्तर है इसको इसके ऊपर डाल देनी है।
बिल्कुल सही तरीके से बीचों बीच रखना है इसको। तो यहाँ पे हमने इसको बीचों बीच रख लिया है। अब कर लेते हैं इसकी कटिंग। इतना एक्स्ट्रा रखेंगे पलटने के लिए ये, और यहाँ से गला, ये हो गया पीछे वाला पल्ला। ये देखिए ये पीछे वाला हो गया। अब आगे वाले की कटिंग करेंगे। ये थोड़ा सा बढ़ा हुआ है तो इसको भी हमें इसको हटा देना है। अब जो बचा है इससे आगे वाला निकालते हैं। दोनों पल्ला है इसमें। अब गला के पास ये दोनों आगे का हो गया। अब जो बचा है इससे निकालेंगे बाजू। ये इतना बढ़ा के रखते हैं ऐसे पलटने के लिए।
ये हो गया बाजू। बाजू के आगे वाले में हमें शेप देना होता है, एक साइड का ये, दूसरे साइड का ये। तो आगे वाले में ये हो गया आगे, दोनों आगे का पल्ला हो गया। ये अस्तर, इसमें भी शेप देना है उसी तरह। अब कटिंग करेंगे हुक पट्टी, काज पट्टी। ये हो गया हुक पट्टी। अब एगो चौड़ी वाली काज पट्टी इधर से निकाल देते हैं। जो एक्स्ट्रा होगा उसको कट कर लेंगे लंबाई से। हुक पट्टी काज पट्टी हो गई। अब इससे निकालेंगे गला की तिरछी पट्टी। तो कैसे निकलेगी तिरछी पट्टी वो देखिए। दो तीन तिरछी पट्टी निकालेंगे, एक ये, ये दूसरा, ये तीसरा पट्टी। तो सारे कटिंग हो गई कंप्लीट। अब मार्क लगा लेते हैं टेकिंग का। तो टेकिंग का मार्क हमें अस्तर में ही लगाना है। तो यहाँ से एक ये हो गया पीछे वाले का और यहाँ से हो गया फिटिंग, ये पीछे का पल्ला हो गया। अब आगे वाले में लगाएंगे मार्किंग अस्तर में। तो हमें यही वाला नाप को उठा लेना है और इसी के हिसाब से मार्किंग लगाना है। तो एक मार्किंग यहाँ से, एक यहाँ से जाएगी, एक यहाँ से और एक ये, चारों टेकिन हमने लगा दिया। सेम दोनों में एक ही टेकिन होनी चाहिए। तो हमें क्या करना है, इसको लेना है ऐसे और इसको इसके ऊपर डाल देनी है। इसको हमने इसके ऊपर डाल दिया, ऐसे दोनों में सेम आ जाएगी मार्किंग। अब इसमें हल्का हल्का निशान आ चुका है, अब इसी से निशान लगा देंगे। ये चारों टेकिंग लग गई। अब हम पूरा व्यू दिखाते हैं। पूरी कटिंग हो गई कंप्लीट। पूरी की फुल व्यू दिखाती हूँ। कटिंग कंप्लीट हो गई, पूरे सारे की व्यू दिखाती हूँ। ये हो गया पीछे का पल्ला और ये हो गया अस्तर। यहाँ आगे का पल्ला हमने नीचे रखा हुआ है और ये ऊपर से अस्तर है। दोनों साइड एक है हुक वाली पट्टी, एक है काज वाली पट्टी। ये हो गया बाजू, ये दूसरा साइड का बाजू वहाँ है, गला की पट्टी। तो फ्रेंड्स इसी तरह आप कटिंग कीजिएगा। ये है बाजू की अस्तर। तो आपको आज की ब्लाउज कटिंग कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताइए। अच्छी लगी हो तो कीजिए वीडियो को लाइक, चैनल पे पहली बार आए तो कर लीजिए सब्सक्राइब। कुछ पूछना है तो नीचे कीजिए कमेंट। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट कटिंग स्टिचिंग के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।